जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि अगर आप एक CSC ID से आधार सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं तो अब आप CSC ID से आधार सेवा केंद्र खोल सकते हैं। अब दोस्तों आधार सेवा केंद्र खोलने के लिए ऐसा नहीं है कि CSC ID आपके पास होनी ही चाहिए, लेकिन अगर आपके पास CSC ID है तो आपको जल्दी आधार सेवा केंद्र मिल जाती है। लेकिन अगर CSC ID आपके पास नहीं है तो आपको टाइम लगता है या मिल भी सकती है और नहीं भी मिल सकती है। लेकिन CSC ID आपके पास है तो आप यूसीएल का काम ले सकते हैं। जैसे कि हमारे पास CSC ID है तो हम यहाँ पे यूसीएल का काम जो है यहाँ पे देख सकते हैं, आधार डेमोग्राफी अपडेट मतलब यूसीएल, ठीक है, तो ये काम हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद डायरेक्ट हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं पीएससी जनरेशन फॉर्म, ठीक है, उसके बाद रिस्पॉन्स, ठीक है। तो जब ये फॉर्म को आप भरेंगे तो इस फॉर्म को भरने के लिए सबसे पहले आपको क्लाइंट आईडी की जरूरत पड़ती है। क्लाइंट आईडी क्या होता है, तो ये आपका आधार सेवा केंद्र खोलते हैं तो आपका ऑपरेटर आईडी होता है, ठीक है। यहाँ पे आप अपडेट कर सकते हैं। यूसीएल का जो काम होता है उसमें सिर्फ अपडेट का काम मिलता है, जैसे कि नाम, date of birth, address, mobile number, email ID, photograph update कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट अपडेट कर सकते हैं, ईमेल आईडी अपडेट कर सकते हैं, आईडी स्कैन अपडेट कर सकते हैं। मतलब अपडेट का जितना भी काम होता है, अगर आप यहाँ पे सीएससी से यूसीएल का काम अगर आप ले लेते हैं, ठीक है, तो यूसीएल के काम से आपको यहाँ पे अपडेट का काम मिल जाता है, ठीक है। ये आप यहाँ पे देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कि जैसे ही आप यहाँ पे डालेंगे उसके बाद आपसे पूछेगा यहाँ पे कस्टमर का मोबाइल नंबर, ठीक है। तो कस्टमर का मोबाइल नंबर जब आप यहाँ पे देंगे उसके बाद यहाँ पे I have agree पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको इंटर वैलेट पिन नंबर डालना होगा और पे पे क्लिक करेंगे तो पचास रुपए आपका चार्ज लगेगा, ठीक है। दोस्तों एक बात है आपको बता दें, अगर आपको यहाँ पे पचास रुपए चार्ज लगता है तो इसमें कुछ आपको वीएलई को कमीशन भी मिलता है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए कि कभी पचास रुपए तो लोग कहीं भी आप म-, मतलब बनवाने जाएंगे, आधार कार्ड अपडेट करवाने जाएंगे तो वहां पे पचास रुपए नहीं लेते हैं, आपको पता होगा कितना लेते हैं। तो आपको यहाँ पे बहुत अच्छी खासी, जैसे कि एक अगर दिन भर में दस लोगों का भी आप अपडेट करते हैं तो अच्छा खासा कमीशन के साथ साथ अच्छा खासा आपको पैसे कमा सकते हैं। तो आप CSC ID से आप अगर यूसीएल आईडी ले लेते हैं तो बहुत अच्छा खासा पैसा कमाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब आपको बताएंगे कि CSC ID से अगर आप यूसीएल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आधार सेवा केंद्र लेना चाहते हैं, तो इसके लिए आप अप्लाई कैसे करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हमें करना क्या है, ठीक है, जैसे कि ये हमारा CSC ID है, ठीक है, तो CSC ID तो हमारे पास हो जाता है, लेकिन हमें यहाँ पे यूसीएल के लिए क्लाइंट आईडी की जरूरत पड़ती है। उसके लिए सबसे पहले हमारे पास जरूरत होगी आधार सर्टिफिकेट की, ठीक है। जब तक आपके पास आधार सर्टिफिकेट नहीं होगा तब तक आप यूसीएल का आईडी नहीं ले सकते। तो आपको क्या करना होगा, आपको गूगल पे जाना होगा और यहां पे आपको सर्च करना होगा Aadhaar, double A D H A R, Aadhaar certificate, ठीक है।
C E R, यहाँ पे आधार सर्टिफिकेट आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। आधार सर्टिफिकेट क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आधार सर्टिफिकेट होता कैसा है। तो आधार सर्टिफिकेट जो होता है ये इस तरह का सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। यहाँ पे सर्टिफिकेट होगा, यहाँ पे आपका फोटो रहेगा, यहाँ पे आपका नाम रहेगा, यहाँ पे आपका लेवल है, कितना नंबर आपको आया है CSC Se Aadhar सेवा केंद्र लेने के लिए, मतलब आधार और सर्टिफिकेट लेने के लिए सर्टिफिकेट में कितना नंबर आपको आया है ये आपको यहाँ पे रहेगा, ठीक है। उसके बाद और कुछ भी नहीं रहता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको आधार सेवा केंद्र चाहिए CSC ID से, तो आपके पास जब सर्टिफिकेट आ जाता है तो सर्टिफिकेट के लिए सबसे पहले आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है Aadhaar, Aadhaar double A D H A R, ठीक है, आधार यहाँ पे, और यहाँ पे एग्जाम, यहाँ पे आपको सर्च करना है आधार एग्जाम। जैसे ही आधार एग्जाम आप सर्च करते हैं तो फर्स्ट वाला ही ऑप्शन आपको आ जाता है N S E I T exam dot in, ठीक है। यहां पे आपको आ जाएगा how to apply U I D exam by N S E I T, ठीक है। तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। जब दोस्तों आप यहां पे क्लिक करेंगे तो यहां पे आपको होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहां पे आपको यूजर आईडी और पासवर्ड आपसे मांगा जाता है, तो आपके पास तो यूजर आईडी पासवर्ड होगा नहीं, तो आपको क्रिएट न्यू यूजर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक्सएमएल फाइल यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक्सएमएल फाइल अपलोड करनी है। एक्सएमएल फाइल आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको जाना है अपने गूगल पे और वहां पे आधार एक्सएमएल क्लिक करेंगे और वहां से जैसे आधार कार्ड डाउनलोड होता है आधार के ऑफिशियल वेबसाइट से, वैसे ही आप एक्सएमएल फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं और जो भी शेयर कोड वहां पे दिया होगा वो शेयर कोड आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जैसे ही यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आएगा सबमिट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सेंटर डिटेल्स आ जाता है, ठीक है। तो सेंटर डिटेल्स में आपको यहाँ पे सर्च करना है, जैसे कि आपका यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, तो जो भी आपका स्टेट होगा वो स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका सिटी सेलेक्ट कर लेना है। जब यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं, जैसे कि देखिए हम अपना सिटी सेलेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे सिटी में कहाँ एग्जाम होगा, ठीक है, वो सब कुछ यहाँ पे आपको दिख जाएगा। उसके बाद आता है अप्लाई वाला ऑप्शन, ठीक है। तो अप्लाई आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे click here to view to how to apply, ठीक है। यहाँ पे हिंदी में सबसे पहले ये पढ़ लेना है कि अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है, ठीक है। अब आपको सर्टिफिकेट आपका मिल गया। अब सर्टिफिकेट जब आपका मिल जाता है, सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करने के बाद तब आपको क्या करना है कि एक सर्टिफिकेट आपको और लेनी पड़ती है, ठीक है। उसका नाम है आई आई बी एफ का सर्टिफिकेट, ठीक है। यहाँ पे Indian Institute of Banking Finance, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के लिए सीएससी आपको सी बी सी और बीएफ सर्टिफिकेट यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थर्ड वार पे ऑप्शन आपका आ जाएगा अप्लाई नॉन मेंबर का, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे ही नॉन मेंबर पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपसे रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जाता है और यहाँ पे आपका कैरेक्टर मांगा जाता है। तो यहाँ पे कैरेक्टर देखेंगे तो ये आपको कैरेक्टर यहाँ पे डाल देनी है, ठीक है। उसके बाद सबमिट करनी है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि आपके पास तो यूजर नेम होगा नहीं, आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर होगा नहीं, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है if you have not registered click here to registered, मतलब अगर आपके पास नहीं है यूजर नंबर तो यहाँ पे आप क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। अब दोस्तों जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है, अब आपको करना क्या है, ठीक है, आपको चले जाना है यहाँ पे आपको सीएससी बैंकिंग में, ठीक है। आपको यहाँ पे सीएससी बैंकिंग देख सकते हैं, ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। सीएससी बैंकिंग में आपको यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले वीएलई रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो वीएलई रजिस्ट्रेशन आपका कैसे होगा, तो फर्स्ट में ही यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वीएलई रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको न्यू यूजर, अगर आप न्यू यूजर है तो न्यू यूजर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिया जा रहा है, ठीक है, जैसे कि आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, तो आईआईबीएफ का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। मैंने पहले ही बताया कि आईआईबीएफ का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, कैंडिडेट का फोटो होना चाहिए, यहाँ पे आईडी प्रूफ आपके पास होना चाहिए, आपका लोकेशन बैंक मित्रा का कहाँ लोकेशन देंगे वो होना चाहिए, यहाँ पे सेविंग अकाउंट का बैंक कैंसिल चेक आपके पास होना चाहिए, हायर जो भी क्वालिफिकेशन होगा मिनिमम आपका ट्वेल्थ पास चाहिए ही चाहिए, ट्वेल्थ पास आप है तो ही आप आधार सेवा केंद्र ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, यहाँ पे एनओसी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जब दोस्तों यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं congratulation verification is completed by state team and your application is sent to bank for approval. मतलब कि यहाँ पे बोल रहा है कि कंग्रेचुलेशन, आप यहाँ पे वेरिफिकेशन जो है वो का, मतलब कंप्लीट हो जाएगा स्टेट टीम के तरफ से, और यहाँ पे दिया जा रहा है कि your application is sent to bank for approval, मतलब आपका जो एप्लीकेशन है वो आपका मतलब बैंक के पास अप्रूवल के लिए भेज दिया गया है। तो we will be content contact you once bank will approve your application, मतलब कि आपको बैंक से कांटेक्ट करना है और तब जाके आपको सीएससी से आधा आपका मिल जाएगा बैंकिंग आईडी, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब दोस्तों आपको बैंक से मिलना होगा तब जाके आपको, जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत सारे बैंक है, जैसे कि ज्यादातर यहाँ पे एक्सिस बैंक से मिलता है और एचडीएफसी से मिलता है। आपने देखा होगा कि सीएससी से ज्यादातर एक्सिस बैंक और एचडीएफसी से ही बैंकिंग आईडी हमें मिलता है, ठीक है। अब दोस्तों बहुत सारे मेरे भाई ये क्वेश्चन करेंगे कि मेरे पास CSC ID नहीं है, तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि सीएससी के लिए रजिस्ट्रेशन करनी है, ठीक है। जब CSC registration आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आ जाएंगे। पहले क्या होता था कि यहीं से सीएससी वीएलई के लिए अप्लाई होता था, लेकिन अब आपको सीएससी वीएलई के लिए यहां से अप्लाई नहीं हो रहा है। यहां पे देख सकते हैं कि for CSC VLE category new registration portal has been launched, मतलब आपके लिए एक नया पोर्टल लॉन्च हो चुका है। To apply is new VLE registration process please visit. तो इस मतलब पोर्टल पे आपको विजिट करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। चलिए क्लिक करने के बाद डायरेक्ट हम यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद बीकॉम ए रूरल इंटरपर, ठीक है, तो यहाँ पे दे रहा है कि अगर आप विलेज लेवल बनना चाहते हैं, मतलब वीएलई बनना चाहते हैं, तो यहाँ पे CSC ID के लिए गेट स्टार्ट पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए गेट स्टार्ट पे मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे एक सीएससी वीएलई बनने के लिए सबसे पहले आपके पास चाहिए आधार कार्ड और पैन कार्ड, ठीक है। उसके बाद आपके पास चाहिए आधार कार्ड, ये हो गया, अप्लीकेंट का फोटो कॉपी आपके पास होना चाहिए, ठीक है, आपका फोटो होना चाहिए। उसके बाद आपके पास पुलिस वेरिफिकेशन रिपोर्ट होना चाहिए, आपके पास यहाँ पे हायर क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट होना चाहिए, मतलब आप inter pass, twelfth pass, graduation pass जो भी है वो आपके पास होना चाहिए। टीसी सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए और बैंक बीसी सर्टिफिकेट जो आईआईबीएफ का सर्टिफिकेट आपने लिया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे I have agree पे क्लिक करेंगे। चलिए ये सब हमारे पास है। उसके बाद यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे दो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। सबसे पहले आपके पास टीसी सर्टिफिकेट होनी चाहिए, ठीक है, तो टीसी सर्टिफिकेट यहाँ पे नंबर डाल देंगे, ठीक है, तो ये आपको CSC ID मिलेगी। बीसी और बीसी बीएफ सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे आप नंबर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे email ID, mobile number second process, third process में banking number, banking ID, bank account number verification करवाना होगा जो परमानेंट आपका रहता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, डॉक्यूमेंट आपका जो भी, जैसे कि आपका बैंक अकाउंट है, कैंसिल चेक है, उसके बाद आपका फोटो है, उसके बाद पैन कार्ड, आधार कार्ड है, तो ये सब आपको अपलोड करना होगा। उसके बाद प्रीव्यू और उसके बाद डाउनलोड सीएससी ऐप, ठीक है, तो ये सब करने के बाद वैलिडेट पे क्लिक करेंगे, ये सब आपका अप्लाई हो जाता है। अब कोई ज्यादा प्रोसेस आपको CSC ID में नहीं है और CSC ID लेना भी आज के डेट में बहुत आसान हो चुका है। पहले टाइम लगता था, लेकिन अब आपको CSC ID जो है वो तुरंत आपको मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों, कैसे लगे video comment में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।